इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Concor 5 टैबलेट बीटा ब्लॉकर नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग high blood pressure, hypertension, angina, हृदय संबंधित सीने में दर्द, अनियमित हृदय गति, हृदय की धड़कन में अनियमितता, एरिथमिया के इलाज के लिए किया जाता है। यह भविष्य में होने वाले दिल के दौरे और माइग्रेन को रोकने में भी मदद करता है। Concor 5 टैबलेट का उपयोग अतिसक्रिय थायराइड ग्रंथि के कारण होने वाले लक्षणों से राहत के लिए भी किया जाता है। इसे अकेले या अन्य एचआईवी दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। डोज और फ्रीक्वेंसी इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी कंडीशन कितनी गंभीर है। इसे खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है, लेकिन अधिकतम लाभ पाने के लिए इसे रोज नियमित रूप से एक ही समय पर लें। इस दवा को पूरी तरह से असर करने में कुछ हफ्ते लग सकते हैं और आपको इसे उम्र भर भी लेना पड़ सकता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तो भी इसे लेते रहना ज़रूरी है। हाई ब्लड प्रेशर वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा के मुख्य दुष्प्रभाव थकान, सिरदर्द, धीमी गति से हृदय गति, चक्कर आना और जी मिचलाना है। ये आमतौर पर हल्के और अल्पकालिक होते हैं। इसके कारण कुछ लोगों में सांस फूलने और ब्लड प्रेशर कम होने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवतः दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा। अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। हो सकता है कि यह धीमी हृदय गति, सर्कुलेशन की गंभीर समस्याओं, गंभीर हार्ट फेलियर या लो ब्लड प्रेशर से प्रभावित लोगों के लिए उपयुक्त न हो। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको अपना ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे आपको भविष्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। धन्यवाद।